Okay, thank you very much for the confirmation Sharmishtha, Saksham. चलिए फिर तो जो आज की हमारी क्लास रहने वाली है इसमें हम लोग पढ़ेंगे conditional sentences, right. So indirectly तो हमने Conditional Senteces मैंने आपको कहीं ना कहीं जैसे ही मुझे कोई क्वेश्चन मिल, कोई क्वेश्चन मिला या फिर कोई मुझे लगा कि यहाँ पे मैं लिंक कर सकता हूँ चीज़ें, राइट, सो वहाँ पे मैंने आपको ऑलरेडी ये चीज़ें पढ़ा रखी हैं, बट आज पर्टिकुलरली हम इन चीज़ों को पढ़ेंगे। एक छोटा सा टॉपिक है, ज़्यादा कोई रूल्स भी नहीं है इसमें, ठीक है। और हाँ, गुड इवनिंग मीनाक्षी। ज़्यादा कोई बड़ा डिफिकल्ट कोई कॉम्प्लेक्स टॉपिक नहीं है। हाँ, कुछ एक चीज़ों में थोड़ी सी कॉम्प्लेक्सिटी आपको फील हो सकती है, so I will try my best to clear all your doubts, right. आज हम क्या करेंगे, इनके जो भी क्या होते हैं Conditional Senteces, कब हम इन्हें यूज़ करते हैं, राइट, और ये सब पढ़ेंगे, ठीक है। दो लेक्चर्स आपके लिए हमने प्लान करे हैं इनके Conditional Senteces के। कल मैं थोड़े से क्वेश्चंस लेके आऊँगा अगर मुझे कुछ लगता है, आ, कोई रूल, कोई कुछ इंपॉर्टेंट Conditional Senteces से रिलेटेड। हाँ, कल मैं आपके लिए साथ में लेके आऊँगा एक्सेप्शंस, ठीक है, कि कहाँ पे आपको Conditional Senteces थोड़ा सा चेंज करके भी आप लगा सकते हो और साथ में कुछ क्वेश्चंस ट्राई करेंगे, राइट। Good evening Sonam. तो चलिए फिर क्लास की आज की हमारी क्लास ये स्टार्ट करते हैं without any further delay, right. पानी वानी आप पी लीजिए क्योंकि अभी क्लास करके आ रहे होंगे आप लोग भी, ठीक है। पानी साथ में लेके बैठा करिए, राइट, और पानी पीते रहा करिए बीच में, सो that proper आपको ऑक्सीजन का इंटेक होता रहे and you feel freshness during your study time, right. तो चलिए फिर देखिए, ये एक डेफिनेशन है, ठीक है। वैसे आपको मैं बताता हूं कि Conditional Senteces होते क्या हैं, राइट। Conditional Senteces हमारे नाम से पता चल रहा है ना, कंडीशन, ये कंडीशन लगाते हैं, राइट। उस कंडीशन के अकॉर्डिंग हमारा एक कॉन्सिक्वेंस होता है, ठीक है, एक एक्शन होगा, उस एक्शन का कॉन्सिक्वेंस होगा, राइट। Conditional Senteces क्या बोलता है, these are the sentences like ये स्टेटमेंट्स होती हैं, ठीक है, जो हमें बताती हैं कोई चीज के बारे में, कोई सिचुएशन के बारे में, either that situation can be hypothetical और real situation as well, right. कोई हमने इमेजिनेशन जो करी है, इमेजिन जो करी है सिचुएशन वो हो सकती है, या फिर वो सिचुएशन ऐसी जो रियल सिचुएशन हो सकती है, राइट। उसी के हिसाब से उस सिचुएशन का क्या होगा, कॉन्सिक्वेंस होगा, राइट। एक सिचुएशन होगी, ठीक है, और वो सिचुएशन हमारी हाइपोथेटिकल या फिर रियल सिचुएशन हो सकती है, and according to that situation उसका एक कॉन्सिक्वेंस भी हो सकता है, right. Complete conditional sentences contain a conditional clause, right. दो टाइप के क्लॉज होते हैं इसमें, राइट। एक क्लॉज होता है आपका डिपेंडेंट क्लॉज राइट। मैंने आपको ये पहले भी चीजें पढ़ाई हैं, राइट, कोई फर्स्ट टाइम नहीं कर रहे आप लोग। डिपेंडेंट क्लोज, अब क्लोज क्या होता है ये I hope कि आपको पता होगा। क्लोज एक ऐसा एक you can say एक सेंटेंस होता है जिसमें कि वर्ब होती है, ठीक है, जो एक अपना मीनिंग डिलीवर करता है, राइट, और एक फ्रेज होती है। फ्रेज में क्या होता है, उसकी अपनी वर्ब नहीं होती, राइट, उसका कोई पर्टिकुलर मीनिंग डिलीवर नहीं होता, राइट, और सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट उसमें फॉलो नहीं होता, इसमें सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट फॉलो होता है, that is clause. Dependent clause और दूसरा होगा हमारा independent clause, right, independent clause. Okay, अब देखिए कि या फिर इसको ऐसे भी समझ सकते हो आपकी एक if clause होगा, राइट, और एक हमारा मेन क्लोज होगा, राइट। एक इफ के साथ में जो हमारा क्लोज आएगा, एक हमारा मेन क्लोज होगा, राइट। समझ आ गया? डिपेंडेंट क्लोज क्या होता है, जो खुद का मीनिंग डिलीवर नहीं करता, जो दूसरे सेंटेंस पे डिपेंड होता है अपना मीनिंग फुलफिल करने के लिए। इंडिपेंडेंट का मतलब क्या होता है, उसको आप ऐसे पढ़ोगे single, so you will get the idea कि ये क्या कहना चाहता है, राइट। जैसे कि एग्जाम्पल से समझिए अब, क्योंकि कोई भी चीज आपको तब तक समझ नहीं आएगी जब तक आप खुद से कुछ क्वेश्चंस नहीं करेंगे और जब तक आप कुछ एग्जाम्पल्स ट्राई नहीं करेंगे। सो ये रहा आपका example, I would travel around the world if I won the lottery. अगर मैं लॉटरी जीत जाता हूं, हाँ ठीक है, तो मैं वर्ल्ड में ट्रेवल करूंगा। अब पढ़ने से तो क्या हो रहा है कि आपको लग रहा है कि ये सेंटेंस पास्ट में है, ठीक है, कोई शक नहीं है कि वर्ब की सेकंड फॉर्म है, ये सेंटेंस पास्ट का है, बट ये एक इमेजिनेशन, इमेजिनरी सिचुएशन है, राइट। ये एक इमेजिनरी सिचुएशन है और वो इमेजिन कर रहा है कि अगर मैं लॉटरी जीत जाता हूं तो मैं दुनिया घूमूंगा, बट ये सेंटेंस आपको प्रेजेंट सेंस में जा रहा है, ठीक है, राइट। यही कंडीशंस आप आज हम लोग इसमें डील करेंगे। आज हम लोग समझेंगे कि Conditional Senteces क्या होते हैं, कैसे इनमें हम क्वेश्चंस को आइडेंटिफाई करेंगे, क्या क्या इनका पैटर्न रहता है, right. All these things we will discuss in this lecture, right. तो एग्जाम्पल जस्ट मैंने आपको समझाने के लिए कि क्या बोलता है if clause, देखिए ये रहा if clause, if I won the lottery. अगर आप इसको इंडिपेंडेंट, सॉरी इसको अकेले को पढ़ते हो तो क्या लगता है आपको, कोई इसका मीनिंग जा रहा है, कोई पर्पसफुल मीनिंग आपको मिला इसका? If I won the lottery, क्या अगर मैं लॉटरी जीत जाता हूं तो क्या, कोई मीनिंग नहीं मिला ना आपको। बट अगर इसको आप पढ़ोगे I would travel around the world, तो आप एक सेंस समझ पा रहे हो कि I would travel around the world, एक मीनिंग जा रहा है एटलीस्ट, राइट।
अच्छा, when water reaches 100 degrees it boils. अच्छा एक चीज और, कई बार आपको देखो, आप देखोगे कि ये जो इफ है ये भी रिप्लेस कर देता है, व्हेन को रिप्लेस कर देता है, ठीक है। व्हेन भी कंडीशन ही बताता है देखा जाए तो, राइट। तो ये चीज भी समझोगे, ये भी एक रूल में आ जाता है, चाहे व्हेन से सेंटेंस स्टार्ट हो, क्योंकि कंडीशन बता रहा ना कि when water reaches 100 degrees it boils, right. यहां तक बताइए किसी को डाउट तो नहीं है? बताइए बताइए किसी को डाउट तो नहीं है इसमें अभी तक जो चीज मैंने बताई आपको? इसी को अब हम आगे डिटेल में पढ़ेंगे, ठीक है। देखिए टाइप्स ऑफ Conditional Senteces. अब मेजरली बात करूं तो हम जो डील करते हैं मोस्टली फर्स्ट Conditional Sentence हो गया, सेकंड Conditional Sentence हो गया and third Conditional Sentence, right. But एक जीरो Conditional Sentence भी होता है, ठीक है। आजकल एग्जामिनर जो है एग्जाम में उससे भी क्वेश्चंस पूछने लग चुके हैं, राइट। तो हम चारों के चारों जो आपके टाइप्स हैं इनमें डील करेंगे, राइट। फोर।